जेरड और पी एक दर्द निवारक है। इसका इस्तमाल रिमेटेड अथराइटिस, इनकाईलोसिस, पॉंडिलाइटिस और आस्टियोर्थराइटिस जैसी स्तितियों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। इसका इस्तमाल मासपीशों में दर्द, पीट दर्द, दाद दर्द या गले और कान में दर्द से रहत पाने के लिए भी किया जा सकता है। जेरड और पी में दो दवाओं का मिश्रण हैं ऐसिकलोफिनेक और परसिटमॉल ये दवाएं दर्द, बुखार और सूजन के लिए जिम्मेदार रसानिक मेसंजर के क्रिया को रोक कर काम करती है। इस दवा को भोजन के बाद लिया जा सकता है समानी तह दिन में दो बाद, पर आप अपनी ड़ॉक्टर के सलाह से दवा की डोज़िझ लें क्योंकि हर वेक्टि के लिए उनके स्वास समस्या के हिसाब से दवा की डोज़िझ अलग-अलग हो सकती है। इस दवाई के कुछ समान्य साइड एफेक्ट भी है जो कुछ लोगों में दिखाई दे सकते हैं जैसे कि मिचली आना, उल्टी, पेट दर्थ और भूक में कमी, सीने में जलन और डायरिया इस दवा को खाने से कई लोगों को चक्कर और नींद आ सकती है जब तक आप नहीं जानते कि आपको या दवा किस प्रकार से प्रभावित करती है तब तक आप इससे खाकर गाड़े ना चलाएं या ऐसा कोई काम ना करें जिसमें मानसिक एकागरता की आवशक्ता होती है जरड़ पी लेती समय शराब का सेवन ना करें क्योंकि इससे बहुत अधिक ड्रावजिनेस हो सकता है नींद आ सकती है और लीवर को नुकसान होने का जोखिम भी बढ़ सकता है